नमस्कार महशमत सेथ, रियल एक्सप्रेस में आपका स्वागत हैं भारत में कोरोना के दूसरे लहर पर नियंतरन पाना काफी मुश्किल हो गया है कोरोना की इस बढ़ते मामलों को देखकर कई बड़े शहरों ने संपुन विकन लॉकडाउन लगा दिया है जैसे बड़े शहरों की बात करें, मुंबय, भोपार, रायपूर इन शहरों ने संपुन विकन लॉकडाउन लगा दिया है उसके अलावा कई शहरों ने या फिर कई राज्जियों ने नाइट कर्फ्यू भी लगा जाया है ताके कोरोना पर नियंतरन पाया जाए अगर हम कल की बात करें, तो पूरे भारत में 1,45,000 के आसपास नए केसे आये हैं इन केसे को देखकर भारत वासी कापी परिशान नजर आ रहे हैं अगर हम प्रवासी मजदूर की बात करें तो जो लोग बाहर से आकर दिल्ली मुंबे जैसे बड़े शहरों में काम करते हैं वो अपने शहरों को फिर से वापस लोटने लगे हैं उनसे बात करने पर उनका ये जवाब आता है कि कहीं फिर से पूरा लॉकडाउन ना लग जाए और हमने आज से एक साल पहले जिन चीजों को जिन परिशानियों को जहला है हमें फिर से न जहलना पड़ जाए अगर अब दिल्ली मुंबे के रेलवी स्टेशन पर देखें प्रवासी मजदूरों की भीड लगी हुई है अगर हम दिल्ली की बात करें तो दिल्ली सरकार ने भी इस बड़ते कोरोना के मामलों को देखकर कई बड़े कदम उठाए हैं उन्होंने दिल्ली के जितनी भी स्कूल से हैं चाहे हो सरकारी हो या फिर प्राइविट हो उनमें उनको पुरी तरीके से बंग कर दिया है और ये आदेश दिया है जम तक हमारा अगला आडर ना आ जाए स्कूल को ना खोला जाए ताके स्कूल में आने वाले बच्चे संकर मितना हो और दूसरी आशन का ये भी जताई जा रही है कि राचियों ने ये कहा भी है जो हमारे पास वैक्सिन की कमी हो रही है अगले 2-3 दिन में जो वैक्सिन हमारे पास stoke है वो खत्म हो सकता है इस वैक्सिन को लेकर राहूल गान्दी ने भारत के परधान मंतिरी नरंद्र मोदी को लिटर भी लिखा है और उन्होंने ये कहा जो हमारे भारत की जिस तरह नहीं पाया जा रहा है और हर दिन लाग से उपर नए केसिस आ रहे हैं सामने कहीं न कहीं हमारे लिए ये मुश्किल की घड़ी आ सकती है जितने भी बेट से हॉस्पिटल में वेंटिलेटर से हैं वो सब के सब फुल हो सकते हैं और दिली सरकार ने इस बढ़ते मामले को देखकर 24 गंटे वेक्सिनेशन करने का भी आदेश दे दिया है अब रात में दिन में 24 गंटे दिली के अस्पतालों में वेक्सिन लगाया जा रहा है